कि वागत आप सभी का हमारे इस ऑनलाइन प्रेट फार्म पे आए आप सब जुड़ें पुर्मरिंग पुजा एक बार आप लोग वीडियो शेयर करके सबको जुड़ीजिए एक बार आप सभी लोग वीडियो शेयर करके सबको जुड़ीजिए फटाफट आज हमें बात करेंगे एक एकस जिसको आप मस्लूम कहते हैं जिसको हम लोग वीडियो के रूप में उप्लोग करते हैं तो एक इंपार्टन पॉइंट यह है कि एकस बाइस पूर अस एक ऐसा मस्लूम है जिसको हम फूर के रूप में यूज करते हैं सभी को सुप्रभाद अरुन विश्व करमा है प्रभीन मानों है कि सुप्रमा बाकी सब लोगों को भी आप लोग जोड़े फटाफट विडियों शेयर करके स्क्रीन और आवाज आपको क्लियरले मिले एक नहीं मिले यह बताए कि सुप्रभाद अंगुर पात्या है जीते नुर्मा एक बॉनिंग मैसर को चलिए ठीक है शुरू करते हैं हम दो एक इस यह मश्रूम यह इंपॉर्टन है यहां से बहुत सारे प्रश्ण बंते हैं परिछाओं की दिश्पॉर्ण से भी और इंपॉर्टन टॉपिक है आपका तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं सिस्टेमेटिक पोजीशन और सिस्टेमेटिक पोजीशन के अगर हम बात करें तो एकरिकस जो है एकरिकस का किंगम जो है माइकोटा है डिवीजन यू माइकोटा सब डिवीजन बेसीडियो माइकोटिना तो बेसीडियो माइकोटिना से ही आपको अनजा लग कि इसमें जो स्पोर्ट बनेगा वो बेसीडियो स्पोर्ट बनेगा क्लास इसका हाइमिरो माई सीट से सब क्लास जो है होलों बेसी जो माई सीट माई सीटी इडि अज़र एलिकेल्स और फेमली एलिकेसी है जीनश आपका एलिकेस है ठीक है एक और फिर से आप से स्मेटिक पोजिशन को रिवाइस करें तो दिवीजन है kingdom माय kota डिवीजन यू माय kota का मतलब होगे कि ये ρωी फन जाई ऑगा सब डिवीजन इसका बेसील्यो माय muchotina है बेसील्यो माय को अगे का पत्तर भी होगा कि इसमें जो इस्पोर्ट बनेगा वो बेसील्यो इस्पूर्ट बनेगा good morning रजट, class है, हैमिनो मैसीट से, सब class है, होलो बेसीयो मैसीटीडी, आर जो है, Agricaids है, फेमली है, एगरिकेशी है, और जीनस Agricaus है, ठीक है, अब Agricaus को अगर आप ध्याह से दिखें, तो है क्या Agricaus, अगर इसकी बात करें, तो एगरिकस का एक और विनाम है पैसी रोटा, एगरिकस को एक और नाम पैसी रोटा से जानते हैं हम लोग, और ये जो है इस पोरोफिटिक फंगस है, तो इस पोरोफिटिक फंगस कहने का मतलब यही हो गया सिधा, कि इस फंगस डबलप on dead organic remains, खिक दा? अगर fungus sporophyte है तो आप समझ सकते है कि यह dead decaying leaves या organic matter पर यह डबलब होगा ठीक है आगे समझे कि इस फंजाई को जो है commonly हम mushroom के नाम से जानते है किस नाम से जानते है mushroom के नाम से जानते है और इस aggregates की कुल 17 species जो है इंडिया के अंदर reported है कितनी species लिया तो 17 species जो है इंडिया के अंदर reported है और इसको जो है locally और किस नाम से जानते है तो कुकुल मुत्ता के नाम से जानते है खौम्पर के नाम से जानते है धिनगेदी के नाम से जानते है ठीक है तो यह जो है कुछ common name है जिस नाम से हम जानते हैं इसको ठीक तो फिर से बात को एक बात समझें आप कि एक है कैसा तो इस प्रोफिटिक फॉंगस है इस प्रोफाइट है सप्रोफाइट है तो सप्रोफाइट होने का सीधा मतलब यह है कि यह फॉंगस यह जो है किस तरह का फॉंगस होगा भई तो इस इस डेफलाप और डेड आर्गेनिक रिमेंस ठीक है इसको जो है हम कॉमन अगरिकर्ट को जो है कॉमनली हम किस नाम से जानते हैं तो मुस्लूम के नाम से जानते हैं और यह आपके आस पास देखेंगे तो यह पूर्मुत्ता जो पोशन है यह जो पूर्मुत्ता जिसको आपके आस पास जो है जो है जब्लप होता है जिसको हम लोगा कहते है इसको मुझरariamente को तिक है शार्फों को खेंप और जो है इस यह इनदिया कंदर और किस अ कहते हैं देंगेली कहते हैं अब इससमें देखिए कि अगरिकस कमपेस्टिस जो है या फिर्ड मस्रूम है कौन सा मस्रूम है फिर्ड मस्रूम है अगरिकस कमपेस्टिस और अगरिकस कमपेस्टिस जो है यह जो है यह जो है अगरिकस कमपेस्टिस जो है वो फिर्ड मस्रूम है तो अगरिकस कमपेस्टिस जो है वो फिर्ड मस्रूम मुस्रूम है और अगर करस्वा इस पूरस जो है क्या है कॉल्टिबेटर मुस्रूम है ध्यान रिखिए अब देखिए आश्वाइनडिया इंडिया इडिकल नुश्रूम है ठीक है कब यह जो है कब यह जो है दिखिए Commercially cultivated in various parts of India ठीकला Species like Agricus Cellivitis and Agricus Genthodermus Are highly poisonous तो यह दिखिए Agricus की यह दो Species Cellivitis and Genthodermus जो है यह Poisonous है ठीकला कैसे है Poisonous है ठीकला अब यह जितने भी जो हम लोग Description पढ़ रहे है ठीकला यह Allercus Compressressus का description पढ़ रहे है जो खाने वाला मस्रूम है उसके description को हम लोग क्या देखेंगे ठीकला जो खाने वाला मस्रूम है यह जो इडिविल मस्रूम है उसके description को हम लोग देखेंगे ना की जो है हम लोग देखेंगे जो ऐसा मस्रूम जो क्या है कि तो चलिए कुछ इंप्छेंट चीजें इस में उसको हम लोग देखें इस ट्रक्चर में तो देखिए इसके दो स्ट्रक्चर आप कि सब्सक्राइब कर दूसरा इसके अंदर माईसिलियम कैसा होता है और इसकी फूटिंग नभी कर्सिए होती है इंदा हो तो हम लोग पढ़ेंगे तो वेजिटेटिव माइसीलियम के अगर हम बात करें तो ध्यान दे आप लोग यहां पे कि तो वेजिटेटिव माइसीलियम होती है यह कहां होती है तो अंडर्ग्राउंड होती है कहां होती है अंडर्ग्राउंड होती है और यह दो तरह क होती है एक प्राइमरी माइसीलियम होती है और दूसरी सेकंडरी माइसीलियम होती है तो मैं आपको बताया कि यह आप देखें मैं आपको दिखाता हूँ इसका फिगर आपने देखा भी होगा और मैं आपको दिखा भी दे रहा हूँ कि यह इसका फिगर है यह जो है इसका फि किंट injon जानी कि जोहां ये डणाफ होता है उससे उपर निकलता है तो इसको आप कहँ है देते हैं बाइसीडीयो काब WIN करनें करता है तो صिर्फ यह यह हूं करता इसके नीचे कुछ माइसीलियम भी डबलब होते हैं तो यह जो माइसीलियम डबलब हो रहा है जिससे यह वह प्रोपेगुल जो इस बैसिलियो कार्ब के फार्मिशन के लिए डबलपमेंट के लिए रिस्पांसबुल है वह माइसीलियम के इस्ट्रक्चर भी देखेंगे और इस पूरे बेसीलियो कार्प का भी structure हम देखेंगे ठीक है तो मैसीलियम किस तरह का होता अगर बात हम इसकी करें तो मैसीलियम जो है इसका दो तरह का होता है एक मोनो करियाटिक मैसीलियम होता है और एक जो है डाली करियाटिक मैसीलियम होता है यह सेकंडरी मैसीलियम इसको कह क्यों होता है secondary myceleum होता है ठीक तो अब देखे primary myceleum कैसा होता है तो primary myceleum होता है तो आप ध्यान रखेंगे कि primary mycelium जो मुश्रूम का होता है वो colorless होता है, subtate होता है और more chaotic होता है और ये जो है देखिए क्या होता है? Depending on the strain of Bacidio is poor, it may be positive or negative strain. ये जो है दो strain को हो सकते हैं, positive strain और negative strain के हो सकते हैं. Positive strain और negative strain के हो सकते हैं, ठीक है? दूसरी चीज, एक चीज important और भी है, कि यह short live होते है, ठीक का? Short live होते है, जल्दी खतम होने वाले होते हैं, और dry chaotic mycerium के अंदर convert होयाता है. survive होता है? Dry chaotic mycerium में. तो यही primary mycerium जो है, वो किसमे करμεन होता है? Dry chaotic mycerium में. और जैसे ही यह डाई कर्याटिक माईसीलियम में कर्माट होता है तो इसको हम करते हैं सेकंडरी माईसीलियम ठीक रहां? सेकंडरी माईसीलियम अब हम बाग करें सेकंडरी माईसीलियम का फार्मिशन कैसा होता है तो secondary mycelium जो है दो primary mycelium के fusion से जो है क्या मनता है secondary mycelium मनता है जहाँ रखेंगे दो primary mycelium के fusion से secondary mycelium मनता है लेकि सर्थ ये है कि दोनों किस strain के होने चाहिए तो दोनों opposite strain के होने चाहिए कि यानि कि एक जो है निगेटिव स्टेन का होगा तो दूसरा जो है पॉजिटिव स्टेन का होगा कंफर्म कीजिए बात आप समझ पा रहा है कि नहीं समझ पा रहा है क्लियर कीजिए भई क्लियर कीजिए कि बात आपके समझ में आ रही है प्लादरी मादेसीलियम को मैंने आपको बताया है?! करमेंट की आपको मैंने को बताया है एक पार आप लोग के वीडियो को शेयर कर दीजे अपने मित्रों को फ्राइफाट जिससे आपकी संख्या बढ़े लग करके अपने वाक्सप ग्रूप पर अपने मित्रों को शेयर कीजिए जिससे आपने लोग भी जोड़ सकें चलिए ठीक है जितने भी लोग है यसी फर्स् इसकेंडरी डियर में उन हर इसके लिए तक यह हैं कि तोनों के जbanevo precious क्यों होता है जब कि सेकंडरी मौशीन्थ होता है जाए ड मोटता है अशेरUM होता है को समझेल जो है प्रहत पेरियल होता है और सब्टेट होता है और इसके अंदर जो है डाली पूर सब्टा पाई जाती है इस पर हम लोग चच्चा का सुके हैं क्या पाई जाती है डाली पूर सब्टा साथ आप भो गए हों तो यह फीगर आप याप कीजिए यह फीगर जो है यह डाली पूर सब्टा का फीगर है क यह दो अलगाग सेल्स है ठीक है अभन देखें कि इसमें देखिए यह जो है सप्टा है जहां पर मेरा करफार चल रहा है वह सप्टा है और इसी सप्टा को आं किया हुँआते हैं डाली पो सप्टा इसमे दो पूर नाडियूस होते हैं घ्टा एक यह मेम्डेय नसले होता है और इसमें जो है space बढ़ा होता है, इस तरह के characteristics septa को हम करते है डाली पोर septa और यहां पाए जाता है बेसीडियो माइसीड्स में और उसका यह एक example है क्या अगरिकस, अगरिकस के अंदर डाली पोर septa पाए जाता है यह आप ध्यान रखेंगे, पुछा जाता है कि डाली पोर sept ठीक, तो यह हो गए आपता डाली पोर septa, आगे पहले हम तो देखेंगे, अब इसके cells कैसे होते हैं तो यह बाई नुक्लियेट होते हैं, कैसे होते हैं, बाई नुक्लियेट और तो हाइफी आप सेकंडरी माइसीलियों ट्विस्ट टुगेदे तो फार्म, वाइट हाइफ मार्फ किस्ते बनता है ध्यान रखेंगे किस्ते बनता है, से किस्ते बनता है, सकेंडरी माइसीलियम से थासके बनता है, तो से किस्ता बैं जैक जो है, जब से教 mid कि सेंट्रीफिलर ब्रूथ, शर्क्लर कान्य कार्वल की की किसकी ंदर और यह जो सेकंटरे मां जा है या फोटिंग बाड़ी का फार्मेशन करती है किस की बढ़ाती है फ्रोटिंगs ंदारि या क्या उताती है नााती है बेसिडिजे मां कार्ब ठीक है अब हम देखें तो देखें अब आद टीप इस दो मोर और लेस्ट कुल रिंग ठीक रहा है अब इसके टीप पर जो है मोर आधले सप्लयर आज दा आज़ दा आज बाउटर एज आज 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 अगारूनी रोज ओलर पा साग आज दा सेंटर डिश sums enlarger अब देंखें आप एक बात की जारी फोरी डिंक के ठीक है तो चली देखते हैं आप फैरी क्या होता है इस्पारी रिंग क्या होता कि यह देखें हम ठीक रहा, fairy ring देखे, fairy ring क्या होता है, एक रिकर्स का यह देखे, यह जो है, यह देखे this is the fairy ring ठीक रहा, यह देखे, एक रिकर्स जो है यह जो मश्रूम है, यह जो है एक रिंग राइक की structure में develop हो रहा है, कहाँ पे पूरे के पूरे जो है surface पे, जहाँ पे इसका development हो रहा है, एक रिंग राइक structure का फार्मिसन करता है इसी को आप कह सकते हैं, fairy rings ठीक है, तो ध्यान रखेगा जुझे हैं, चरूर राइक और रहों रहां को इसा कैसा होता है, अपने सब्सक्राइब प्र您 n dulu, फ्यॵक从 उंतुदे में, मश्रूम ul चयुदे का रहा बिकर्ब शार के ड्षट होता है, टिक लाइक व किसके तरह gonna बहुती है तो गार्फ के समंद्र मैं। बता है की है सेकेंट्री स्य विकलार का प्रौनिय में करते हैं इसी जो एलेकर्स का जो फूटिंग भारी है इसी को हम लोग क्या करते हैं मस्लूम कहते हैं और यह डिफ्रेंसियेटेट वह तो इसके में दो पाट होती है कि स्टाइप होता दूसरा क्या होता है ठीक ना एक स्टाइप और एक पिलस यह देखिए इस तरह से आप मस्लूम देखां टो जो फूटिंग मारी डवड़ाप होती है डाइक लेटिक माइसीलियम एजरा जो माप से उसके मस्लूम और इसके अंदर दो पाट होते है यह तो भाट से बना होता है एक इस टाइप होता अर दूसरा क्या होता है पिलस होता है इस टाइप जो है 6 से 9 सेंटीमिटर नंब आपका इस टाइप है क्या है इस टाइप और पिलस जहां पे एक दूसरे स्जूराइव को और करते हैं वेलम इस टाइप और पिलस एक दूसरे से जहां पर जूड़ा उसको क्या करते हैं वेलम यह आपका पिलस है यह जो है पांच से दस सेंटीमीटर इसका डायमीटर होता है और इसमें यह देखें तो पांच सो से 300 से 600 जो है यह गिल्स कंटेंट करती है और पिलस के इनर साइड में आप देखें तो रेडियल गिल्स यह देखें लगी हुई है इसकी संख्या के इगडर बात करें तो इसकी संख्या होती है 300 से लेगए 600 तक अब हम बाते हैं यह दुखी यह नए जो है वह है जो मस्रूम का प्लॉप्मेंट करेंगे जिसको हम मस्रूम का पार्मिसन करेंगा मस्रूम के अंदर दो पार्ट इस टाइप और पिलस ठीक है अब यह देखिए कुछ मोरो केरियाटिक और डाई केरियाटिक माइसीलियम को तो यह सॉर्य एक मिनट आपको गोल करेंगे कनेक्शन जो है यह जो पेश था गोल कि कट गया है पाच रहे तो यह जो आपको पिलेस है ध्यान दे पिलेस मेरा आप गोता है फिर अंदर बात करें मोरो केरियाटिक और डाई केरियाटिक माइसीलियम की तो यह देखिए कुछ माइसीलियम का स्ट्रक्चर जो है मोरो केरियाटिक माइसीलियम का स्ट्रक्चर जो आप किसली पर दिख रहा होगा जिसके अंदर एक नुक्लियस है यह मोलो करियाटिक माइसीलियम है और जिसके अंदर आपको दो नुक्लियस दिखरा है प्रतिक के अंदर दो दो नुक्लियस दिखरा है यह दारी करियाटिक माइसीलियम है ठीक ना इसको आप primary mycelium पहले आपने कहा यह secondary mycelium है और secondary mycelium जो है दो primary mycelium के fusion से बनती है और यह दो जो है अपोजिव सिस्टेम के होते हैं चाहे negative strain होगा चाहे positive strain होगा तो यह जो mycelium वाला part है यह अंडर्राउन होता है कहां होता है अंडर्राउन होता है और जो surface के उपर होता यह दो part है एक type है और एक पिलस है यही इस type जो है यह राइजो मार्फ यह secondary mycelium के दोरा जो राइजो मार्फ बनता है उससे जोड़ता है तो एक बाद आप confirm कीजे कि आप समझगें कि नहीं समझ पाई क्लियर की ज़ए कि बत आपके दो की बत आप की समझ में आई कि नहीं समझगेंगे का आ चलिव बत करके बताए । नहीं कि बत mukनेंद की बत आपके समझगेंगें मद्राजी बूलमारिंग बाकी लोगं को विया आपको जोड़ लिजր ए एडिकर लिजaphor समझ में आगी पुजा कार रहे किसी को कोई दिक्त हो तो बता है किसी कोई समस्या किसी कोई समस्या हो तो बता है नहीं है हाँ एक लोग का एक प्रश्नाया है कि Mycelium एक बार फिर से Mycelium एक बार फिर से रोशनी बतारें Mycelium मेरे देखो यह है दो तरह की Mycelium इसके अंदर होती है Mycelium जो है मैंने पहले ही बताया था कि Thread Like Structure को हम Mycelium कहते हैं इस Agricus के अंदर जो है दो तरह की mycelium होती है एक primary mycelium और secondary mycelium primary mycelium जो है वो mycelium होती है जिसके अंदर सिर्फ एक nucleus होता है या monokaryatic होती है septate होती है और salt lipped होती है जबकि secondary mycelium जो है इसी monokaryatic mycelium से बनती है इसके अंदर दो nucleus होते है ठीक न? या dicharyatic condition होता है दो न्यूपलियस होते है, ठीक और ये जो है-्टे आद होती है-वह जो मार्फ बनाती है- यही राज हो मार्फ इसी का राई मार्फ जो है, वह इस में प्लेस को क्या करता है, ध्हरर करता है बस यह है इसमें- अब यह कोई दिक्कत हो तो बताओ रोशनी बताना यही राई जो मार्फ बनाती है और यही राई जो मार्फ इसी का राई जो मार्फ जो है वह इस टाइप और पिलस को क्या करता है धारण करता है बस यह है इसमें अब भी कोई दिक्कत हो तो बताओ रोशनी बताना बीटा है बात समझ में आई कि नहीं समझ में आई कंफर्म कि वाप करेंगे हम reproduction की जो है दो तरह से reproduce करता है रिपोडेयूस करता है यूण दूसरा जो है asexual reproduction जो है दो तरह का reproduction करता है vegetative, asexual और sexual ठीक है vegetative, asexual और sexual तीनों तरह के reproduction की बात इसमें की गई है तो vegetative reproduction की बात अगरम करें तो किस से होता है vegetative reproduction तो देखिए the edible mushrooms are propagated by vegetative means is small pieces of दाइकरियाटिक माइसीलियम आर यूजड एज इनाकुलम ठीक है ना तो वेजिटेटिव रिप्रोड़क्शन किससे होता है अगर बात इसमें किया जा तो वेजिटेटिव रिप्रोड़क्शन या हम यू कहें कि इस फंजाई को होगा या सब्जेक्टिव होगा प्लीस रिप्लाई एक्जाम जो है वो अभी कुछ कनफर्म नहीं है मुस्ट प्राबबल ऑब्जेक्टिव की संभवनाय बन रही है कुछ क्लिरेंस हो जाए तो बात समझ में अभी इनवस्टि का कोई गाइडलाइन नहीं आया लेकिन यह कहा जा रहा है कि अब्जेक्टिव टाइप की इस एक्जाम सोंगे डेड़ घंटे के ही एक्जाम सोंगे और सारे प्रश्ण पत्र जो है उसी में कवर कर लिए जाएंगे ठीक है न ठीक है तो यह होता क्या है ध्यान रखिए इनाकुलम से जो है हम फंगस को क्या करते हैं ग्रो करते हैं और यह इनाकुलम किसका बना हुआ तो टाइक ए्रियाटिक माईसील्यम का बना होता है और यही इनाकुलम imagem को हम इसे स्वैल में जो शायlles画 में जो अर्गनिक मैन्यर के द्वारा रिच होता है और बेसीडियो कार्व क्या हो जाता है मिल जाता है क्या मिल जाता है बेसीडियो का मिल जाता है तो एक बार आप कंफर्म करें कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन आपके समझ में आया के नहीं समझ में आया बात करेंगे हम एसेक्शुल रिप्रोडक्शन की एसेक्शुल रिप्रोडक्शन के संब्ध में हम गरिकस, यह एह common method नहीं है신 अगरिकस का अनदर जो है sexual departure जो है common नहीं है, वेजिटीट्यटिव जू है वो क्या है, common है ठीकहत, और यह किसके ध्वारा होता भई is axually separation, तो formation के द्वारा a sexuality होता है और क्लमाइड़ iste endeavor होता है तो यह terminal यह inter-calorie position में क्लमाइडो स्पोर्स डबलप होते हैं ध्यार रखेंगे टर्मिनल या इंटर केलरी पोजिशन में क्लमाइडो स्पोर डबलप होते हैं ठीक किसके उपर तो सेकंडरी माइसीलियम के उपर किसके उपर भई तो सेकंडरी माइसीलियम के उपर terminal या intercalnery position में chlamydoondohid copper डवलप होते हैं और यही legitimate होते हैं और dy car label mycelium का फार्मेशन कर देते हैं Germinate होते हैं our columnistor Math वो दाइ смер%. कुछ species में iss between behavior था होता है और फिर जो है यह ने माई सीलियम के डवलग्मेंट के लिए responsible होती है और वह जो है राइजो मार्प बनाता है और राइजो मार्प से जो है बेसीडियो स्पोर्स निकलते हैं फिर से एक बार कंफर्म किजे तो एसेक्षोल डिप्रोडक्शन जो है किसके अंदर मुस्रूम स्कंदर या अगरिका स्कंदर कॉमन नहीं है लेकिन यह क्लमाडो स्पोर्स के द्वारा होता है किसके द्वारा क्लमाडो स्पोर्स के फार्मिशन के द्वारा और होता क्या है कि डाइकरियाटिक माइसीलियम के द्वारा जो है क्लमाडो स्पोर्स का फार्मिशन होता है यह क्ल क्लमाट। जो एक किस से बनता है और यह जो है डियक्रियाटन होता है और यह करें मैसीलियम का फारमेशन करता का हाई-ईडिया का फार्मेशन तो होगा लेकिन यह नोगी और ग Village हुआ कि नहीं clear हुआ कि कमेंट के माद्यम से बताएं यस आर नो यस आर नो चलिए ठीक है तो अब बचता है इसमें sexual reproduction और sexual reproduction plasma gamma और इसमें जो है और भी कुछ portions हैं जिसकी बात हम लोग जो है next turn यानि कि कल करेंगे तो आज के लिए बस इतना ही आज जितने लोग channel पर नए है channel को subscribe कर ले वीडियो को सभी लोग लाइक करते जितने लोग भी वीडियो पर बने हुए है वीडियो को लाइक करें ठीक है और नए लोगों को जोड़ें आप नए लोगों को जोड़ेंगे तो अच्छा लगेगा ठीक है यह channel आपका है इसके growth में जो है आप दागीदार बने इसको बढ़ाने में जो है आप मेरा सहयोग करें तो आज हम लोग इसी पर रोकेंगे किसी की कोई समस्या हो आज के लेक्षर में आप बताए किसी की कोई समस्या अब पर घाया बता है कि अगर इसके इंटर्नल इस्ट्रक्चर को देखें तो 2 पार्ट में इंटर्नल इस्ट्क्चर देख सकते हैं एक जो है आपका mycelium होगा और दूसरा जो है बेसीडियो कार्प होगा mycelium के बारे मैंने आपको बता दिया कि primary mycelium, secondary mycelium और बेसीडियो कार्प के अंदर पीलस होता और इस टाइप होता है, पीलस जो है किसको कंटेन करता है, गिल्स को, गिल्स की संख्या कितनी होती है तो 300 से लेकर के 600 तक reproduction जो है तीनों तरह का asexual, vegetative और sexual, asexual, vegetative के बारे मैंने आपको बताए कि diecariatic mycelium के दौरा जो है, vegetative reproduction होता है, जबकि asexual reproduction की अगर बात करें, तो asexual reproduction जो है कि नहीं याद हुआ, बोलो भए, याद हुआ कि नहीं, और clear है कि नहीं, एक बार comment करें, तो वीडियो खतम होते ही जो है, आप उपने maximum मित्रों तक इसको पहुंचाने का काम करें, जिससे ज़्यादे से ज़्यादे लोग लाभानवित हों, और चैनल से ज़्यादे से ज़ subscribers की संख्याब आईए, वीडियो को लाइक कीजिए, हम आपके साथ हैं, लगातार रहेंगे, जो कहेंगे वो पढ़ाया जाएगा, जैसे कहेंगे वैसे पढ़ाया जाएगा, ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, कलपुना 9 बज़े आपसे मुलाकात होगी, तब तक के ल